नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल study vines official पर। तो आज के इस video में हम Biology की नेक्स्ट video Blood के बारे में पढ़ेंगे। तो पहले हम रक्त से संबंधित कुछ बेसिक चीज़ें देख लेंगे, फिर हम रक्त के संगठन के बारे में पढ़ेंगे कि आखिर रक्त बनता कैसे है, जिसमें हम PLASMA, RBC, WBC, PLATELETS के बारे में पढ़ेंगे और फिर लास्ट में देखेंगे कि रक्त का थक्का कैसे बनता है। तो इस video में हम रक्त का संगठन देख लेंगे और नेक्स्ट video में हम Blood ग्रुप के बारे में पढ़ लेंगे। तो पहले हम पूरे टॉपिक को अच्छे से पढ़ेंगे और लास्ट में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी कवर करेंगे। तो चलिए बिना देरी किए हुए video को शुरू करते हैं। तो चलिए video की शुरुआत करते हैं। तो रक्त एक प्रकार का तरल संयोजी ऊतक होता है, लिक्विड कनेक्टिव टिश्यू होता है। टिश्यू वाले चैप्टर में हमने पढ़ा था ना कि जो Blood है ये एकमात्र लिक्विड कनेक्टिव टिश्यू होता है। हमारी हड्डियां जो हैं वो भी कनेक्टिव टिश्यू होती हैं, पर जो रक्त है ये लिक्विड कनेक्टिव टिश्यू होता है। और हमारे रक्त का नेचर कैसा होता है, तो इसकी प्रकृति दुर्बल क्षारीय होती है, यानी कि इसका नेचर अल्कलाइन होता है। पीएच वैल्यू कितनी होती है, तो हमारे रक्त का पीएच मान सात दशमलव चार होता है। कई बार एग्जाम में पूछा गया है कि रक्त का पीएच मान कितना होता है, तो सात दशमलव चार होता है। तो पीएच स्केल क्या होता है, तो पीएच स्केल एक पैमाना होता है जिससे हम किसी भी पदार्थ की अम्लता या क्षारीयता यानी कि उसके एसिडिक नेचर और अल्कलाइन नेचर के बारे में पता कर सकते हैं। तो जिसके भी हमें पीएच वैल्यू पता करनी है ना, तो अगर उसकी पीएच वैल्यू सात से कम है तो उस पदार्थ का जो नेचर होगा वो अम्लीय होगा, एसिडिक होगा। अगर उसकी पीएच वैल्यू सात है तो उसका नेचर उदासीन यानी कि न्यूट्रल होगा। पर अगर उसकी पीएच वैल्यू सात से ज़्यादा आएगी तो उसका नेचर क्षारीय यानी कि अल्कलाइन होगा। जैसे हमारा जो रक्त है इसकी पीएच वैल्यू कितनी है, सात दशमलव चार है, तो इसकी प्रकृति हल्की सी क्षारीय है। तो सामान्य व्यक्ति के शरीर में रक्त की मात्रा कितनी होती है, तो हमारे शरीर में हमारे शरीर के भार का सात प्रतिशत हमारा रक्त होता है, यानी कि जितना हमारा शरीर का भार है ना उसका लगभग सात प्रतिशत हमारा रक्त होता है। और एक वयस्क व्यक्ति में, एक वयस्क मेल में कितना रक्त होता है, तो मेल में पाँच से लेकर छः लीटर रक्त होता है और फीमेल में, महिलाओं में चार से लेकर पाँच लीटर तक खून होता है। तो मेल में कितना खून होता है, पाँच से छः लीटर, और फीमेल में चार से पाँच लीटर खून होता है। और रक्त के अध्ययन को क्या कहते हैं, Blood की स्टडी को क्या कहते हैं, तो इसको हेमेटोलॉजी कहते हैं। एग्जाम में पूछा गया है कि रक्त के अध्ययन को क्या कहा जाता है, तो हेमेटोलॉजी कहा जाता है।
तो रक्त दाब को मापने वाले यंत्र को क्या कहा जाता है? जिससे हमारा ब्लड प्रेशर मापा जाता है, उस यंत्र को क्या कहा जाता है? तो स्फाइग्नोमैनोमीटर के द्वारा हमारा ब्लड प्रेशर मापा जाता है। और एक सामान्य व्यक्ति का ब्लड प्रेशर कितना होता है? तो 120 और 80 एम एम एक सामान्य व्यक्ति का ब्लड प्रेशर होना चाहिए। और ब्लड प्रेशर मापा किससे जाता है? तो स्फाइग्नोमैनोमीटर से मापा जाता है। और एक वयस्क मानव में रक्त का निर्माण कहाँ पर होता है? तो जो हमारा Blood है ये कहाँ पर बनता है? तो ये हमारे अस्थि मज्जा में बनता है, बोन मैरो में बनता है। जो हमारी हड्डियाँ हैं ना, अगर हड्डियों को बीच में से काट दिया जाए तो उसके अंदर जैसे आप देख रहे हैं बोन मैरो होती है, तो उसी बोन मैरो में हमारा Blood बनता है। हड्डियों के अंदर जो बोन मैरो होती है, बोन मैरो में हमारे Blood का निर्माण होता है। और भ्रूण अवस्था में इसका निर्माण कहाँ पर होता है? तो भ्रूण अवस्था में Blood का निर्माण यकृत यानी कि लीवर में होता है। तो वयस्क मानव का Blood का निर्माण अस्थि मज्जा में होता है और भ्रूण अवस्था में Blood का निर्माण लीवर में होता है। तो आगे अब हम रक्त के संगठन के बारे में पढ़ लेते हैं, यानी कि कंपोजिशन ऑफ Blood, कि हमारा Blood किन किन चीज़ों से मिलकर बना है। तो हमारे Blood के मुख्य रूप से दो घटक हैं, पहला है PLASMA और दूसरा है रुधिराणु, जिसे रक्त कणिकाएं भी कहते हैं। तो PLASMA हमारे Blood का 55% भाग PLASMA होता है। तो हमारे रक्त का 55% भाग क्या होता है? PLASMA होता है। तो PLASMA लिक्विड फॉर्म में होता है और जो ये रुधिराणु है ना, ये अणु के फॉर्म में होते हैं, यानी कि ठोस अवस्था में होते हैं। लेकिन जो PLASMA होता है ये लिक्विड अवस्था में होता है। तो हमारे रक्त का 55% भाग PLASMA होता है और बाकी का 45% भाग रक्त कणिकाएँ होती हैं। तो हमारे शरीर का जो 55% भाग PLASMA होता है ये किन किन चीज़ों से मिलकर बना होता है, यानी कि PLASMA में क्या क्या चीज़ें शामिल होती हैं। तो PLASMA का 90% हिस्सा तो जल ही होता है। तो जो हमारा Blood है उसका 55% भाग PLASMA है और जो ये PLASMA है ना, ये 90% जल से बना है। तो PLASMA का अधिकांश हिस्सा क्या है? जल। इसीलिए जो PLASMA है ये लिक्विड फॉर्म में होता है, हल्का पीले रंग का होता है। तो PLASMA में 90% जल होता है, 7% प्रोटीन होता है, 0.9% लवण होते हैं, 0.1% ग्लूकोज होता है और 2% अन्य चीज़ें होती हैं। तो इन सबको मिलाकर क्या बनता है? PLASMA, जो कि हमारे Blood का 55% भाग होता है। ये लिक्विड फॉर्म में होता है, जो कि हम आगे पढ़ेंगे, और हल्का पीले रंग का होता है। उसके बाद हमारे रक्त का बाकी का 45% भाग क्या होता है?
तो रक्त कणिकाएँ होती हैं, जिन्हें Blood कॉर्पसेल्स या Blood सेल्स कहते हैं। तो जो रक्त कणिकाएँ होती हैं ना, इनमें तीन चीज़ें शामिल होती हैं। पहली है लाल रक्त कणिकाएँ, जिसे हम RBC कह देते हैं। दूसरी है श्वेत रक्त कणिकाएँ, इसे हम WBC कहते हैं। और तीसरा है रक्त बिंबाणु, जिसे हम PLATELETS कहते हैं। तो जो हमारी रक्त कणिकाएँ हैं, ये तीन चीज़ों से मिलकर बनी हैं, RBC, WBC और PLATELETELETS. तो आप डायग्राम से समझिए, तो जैसे ये हमारी Blood वेसल्स हैं, इसमें हमारे Blood का फ्लो हो रहा है, तो हमारा जो Blood है ये कई चीज़ों से मिलकर बना है, जिसमें जो आप ये पीले कलर का देख रहे हैं ना, ये क्या है? PLASMA. और PLASMA लिक्विड फॉर्म में होता है और ये भी कई चीज़ों से मिलकर बना होता है, जैसे जल, प्रोटीन, लवण, ग्लूकोज और कुछ अन्य चीज़ों से मिलकर ये PLASMA बना होता है। और ये हमारे रक्त का पचपन प्रतिशत भाग होता है और ये लिक्विड फॉर्म में होता है। और बाकी का जो पैंतालीस प्रतिशत भाग है वो अणु की फॉर्म में होता है। और उसमें क्या-क्या चीज़ें शामिल होती हैं? तो RBC, जो आप ये देख रहे हैं लाल रंग की टैबलेट की तरह, ये लाल रक्त कणिकाएँ हैं जिन्हें हम RBC कहते हैं। उसके बाद है WBC, जो आप ये देख रहे हैं ये है वाइट Blood सेल। और उसके बाद तीसरा है PLATELETELETS, तो आप ये देख रहे हैं ये हैं PLATELETELETS. तो आप इसको एनिमेशन की सहायता से भी समझ लीजिए। तो ये हमारे शरीर में Blood फ्लो हो रहा है, तो आप ये जो देख रहे हैं ये है RBC, इसके बाद ये है WBC, उसके बाद ये है PLATELETELETS, और जो PLASMA है वो लिक्विड फॉर्म में इनके साथ ही फ्लो हो रहा है। तो इन सब चीज़ों को मिलाकर क्या बनता है? हमारा Blood बनता है। तो एक एक करके हम इन सभी Blood के कंपोनेंट्स के बारे में पढ़ते हैं। तो शुरुआत हम करते हैं PLASMA से, क्योंकि हमारे Blood का अधिकांश भाग कौन सा होता है? पचपन प्रतिशत भाग PLASMA होता है। तो यह रक्त का तरल अवस्था में पाया जाने वाला भाग होता है और इसका नब्बे प्रतिशत भाग जल होता है। हमने पढ़ा था ना कि जो PLASMA होता है इसका नब्बे प्रतिशत भाग क्या होता है? जल होता है। और बिलीरुबिन के कारण इसका रंग हल्का पीला होता है। तो ये एग्जाम में पूछा गया है कि PLASMA का रंग पीला किसके कारण होता है? तो बिलीरुबिन के कारण इसका रंग पीला होता है। तो PLASMA में नब्बे प्रतिशत क्या होता है? जल होता है। इसमें जो ग्लूकोज होता है और खनिज लवण होता है ना, ये दोनों हमारे शरीर में ऊर्जा का निर्माण करते हैं। उसके बाद PLASMA में सात प्रतिशत प्रोटीन भी पाया जाता है, जो कि आगे हम पढ़ेंगे। रक्त का थक्का जमाने में इन्हीं प्रोटीन की सहायता से हमारे रक्त का थक्का जमता है। तो PLASMA में कौन-कौन से प्रोटीन पाए जाते हैं? तो थ्रोम्बिन, प्रोथ्रोम्बिन, ग्लोब्यूलिन, फाइब्रिन और फाइब्रिनोजन। तो ये आपको याद रखने हैं कि हमारे PLASMA में कौन कौन से प्रोटीन पाए जाते हैं। और जो फाइब्रिनोजन है ना, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है हमारे शरीर में ब्लड क्लोटिंग के यानी कि रक्त के थक्का जमाने के काम आता है। तो ये सारे जो प्रोटीन हैं ये ब्लड क्लोटिंग के काम आते हैं, लेकिन ज़्यादातर जो एग्ज़ाम में पूछा जाता है वो फाइब्रिनोजन पूछा जाता है कि फाइब्रिनोजन किस काम आता है, तो ये हमारे रक्त का थक्का जमाने के काम आता है, जिसके बारे में आगे हम पढ़ेंगे। तो PLASMA का कार्य क्या है? तो PLASMA शरीर में प्रोटीन एवं अन्य पदार्थों को एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाने का कार्य करता है और PLASMA रक्त में पीएच मान को संतुलित करके रखता है और रक्त का थक्का जमाने में भी ये सहायक होता है, जैसा कि हमने देखा, क्योंकि इसमें जो प्रोटीन पाए जाते हैं वो रक्त का थक्का जमाने में सहायक होते हैं। और PLASMA ग्लूकोज को बाकी अंगों तक पहुंचाता है, क्योंकि हमने पढ़ा ना कि PLASMA में ग्लूकोज भी पाया जाता है, तो ये ग्लूकोज को बाकी अंगों तक पहुंचाता है। तो PLASMA के बाद सीरम देख लेते हैं। ये भी एग्जाम में पूछा गया है कि सीरम क्या होता है। तो PLASMA से रक्त का थक्का जमाने वाले जो कारक हैं, अर्थात जो हमने प्रोटीन पढ़े हैं ना, जिनकी सहायता से ब्लड की क्लोटिंग हो जाती है, रक्त का थक्का जम जाता है, अगर उन प्रोटीन को इसमें से निकाल दिया जाए तो जो बाकी का बचेगा वो सीरम कहलाता है। तो हमारा रक्त कैसे जमता है वो मैं आपको वीडियो के आखिर में बताऊंगा, पूरा प्रोसेस समझाऊंगा कि आखिर हमारा ब्लड कैसे जम जाता है। जब हमारे शरीर से खून निकलता है तो कुछ मिनटों बाद वो कैसे जम जाता है। तो इन्हीं प्रोटीन के कारण जो हमने पढ़े थे ना PLASMA के अंदर हैं, इन्हीं प्रोटीन के कारण हमारा ब्लड जम जाता है। तो अगर इन प्रोटीन को PLASMA से निकाल दिया जाए तो जो बाकी का भाग बचेगा PLASMA का वो सीरम कहलाता है। खास करके एग्जाम में ये पूछा जाता है कि PLASMA से कौन सा पदार्थ निकालने पर ये सीरम कहलाएगा, तो वहाँ पर ऑप्शन में फाइब्रिनोजन प्रोटीन दिया होता है। तो आपको याद रखना है कि PLASMA से अगर फाइब्रिनोजन प्रोटीन को हटा दिया जाए तो जो बाकी का भाग बचेगा वो क्या कहलाएगा, सीरम कहलाएगा। तो PLASMA के बारे में हमने पढ़ लिया। अब हम रुधिराणु यानी कि Blood सेल्स के बारे में पढ़ते हैं, जो हमारे शरीर का 45% भाग है। तो यह रक्त का 45% भाग होता है और इसे तीन भागों में बांटते हैं, RBC, WBC और PLATELETS. तो पहले पढ़ते हैं RBC यानी कि लाल रुधिर कणिकाओं के बारे में। तो लाल रुधिर कणिकाओं का वैज्ञानिक नाम क्या है, केमिकल नेम क्या है? तो एरिथ्रोसाइट। ये भी कई बार एग्जाम में पूछा गया है कि RBC का वैज्ञानिक नाम क्या है, तो इसका वैज्ञानिक नाम है एरिथ्रोसाइट। और जो RBC है इसका निर्माण कहाँ होता है, तो इसका निर्माण हमारे अस्थि मज्जा में ही होता है।
पर जब हम भ्रूण अवस्था में होते हैं ना, तो RBC का निर्माण उस समय यकृत यानी कि हमारे लीवर में होता है, परंतु बाद में इसका निर्माण हमारे बोन मैरो में होता है। और जो RBC है इसका जीवन काल कितना होता है, तो इसकी लाइफ होती है 120 दिन। तो 120 दिन के बाद ये ख़त्म हो जाती है। तो इसकी मृत्यु कहाँ पर होती है? तो इसकी मृत्यु प्लीहा यानी कि स्प्लीन में होती है। आप ये देख रहे हैं, यह प्लीहा, यहीं पर जाकर RBC ख़त्म हो जाती है। RBC की मृत्यु कहाँ पर होती है? प्लीहा में। और RBC का निर्माण कहाँ पर होता है? तो अस्थि मज्जा में होता है। उसके बाद आगे देखते हैं, तो खराब हुई RBC प्लीहा में जाकर नष्ट हो जाती है, इसीलिए इसे RBC की कब्र यानी कि RBC की ग्रेवयार्ड कहा जाता है। किसे? प्लीहा को। और इसे ब्लड बैंक ऑफ RBC भी कहते हैं, क्योंकि खराब होने के बाद RBC कहाँ पर चली जाती है? प्लीहा में चली जाती है, इसीलिए इसे RBC का कब्रिस्तान या ब्लड बैंक ऑफ RBC भी कहते हैं। तो ये दोनों क्वेश्चन एग्जाम में पूछे गए हैं कि RBC का कब्रिस्तान किसे कहते हैं और RBC का ब्लड बैंक किसे कहा जाता है। तो किसे कहा जाता है? प्लीहा को कहा जाता है, स्प्लीन को कहा जाता है। और RBC में केंद्रक नहीं पाया जाता। तो केंद्रक क्या होता है? तो इसके बारे में मैंने आपको सेल वाली वीडियो में डिटेल में पढ़ाया था कि केंद्रक क्या होता है। तो ये एक प्रकार से कोशिका का, सेल का दिमाग होता है। तो RBC में केंद्रक नहीं पाया जाता, परंतु इसके दो अपवाद हैं, ऊंट और लामा प्रजाति के जीवों की RBC में केंद्रक पाया जाता है। तो याद रखिएगा, यह ऊंट और यह लामा जीव। तो जो लामा जीव है ये एक प्रकार से ऊंट के कज़न माने जाते हैं, मतलब कि उन्हीं की तरह होते हैं। तो ऊंट एवं लामा प्रजाति के जीवों की RBC में केंद्रक पाया जाता है, ये याद रखिएगा। तो आगे अब हम देखते हैं कि हमारे शरीर में RBC की संख्या कितनी होती है। तो एक स्वस्थ पुरुष में RBC 45 से लेकर 55 लाख प्रति घन मिलीमीटर होती है और एक महिला में 40 से लेकर 45 लाख प्रति घन मिलीमीटर होती है। तो एक स्वस्थ व्यक्ति में कितनी RBC होती है? तो 45 से लेकर 55 लाख तक इसकी संख्या होती है। और RBC का मुख्य कार्य ऑक्सीजन का परिवहन होता है, जिसके लिए इसमें हीमोग्लोबिन नामक प्रोटीन पाया जाता है। तो RBC में हीमोग्लोबिन पाया जाता है और हीमोग्लोबिन के कारण ही जो हमारा रक्त होता है ना, ये लाल होता है। तो हमारे रक्त का रंग लाल क्यों होता है? क्योंकि इसमें हीमोग्लोबिन नामक प्रोटीन पाया जाता है। और जो हीमोग्लोबिन प्रोटीन है ना, ये भी दो चीज़ों से मिलकर बना है, हीमेटिन से और ग्लोबिन से। याद रखिएगा, हीमेटिन से और ग्लोबिन से मिलकर हीमोग्लोबिन बना है। तो हीमेटिन क्या है? तो यह लोह तत्व होता है जिसके कारण रक्त का रंग लाल होता है। और ग्लोबिन क्या होता है? तो यह एक प्रोटीन होता है जो कि ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड को शरीर के विभिन्न भागों तक लाने व ले जाने का कार्य करता है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि हमारे रक्त का रंग लाल किस कारण होता है, तो हीमोग्लोबिन के कारण होता है। अगर हीमोग्लोबिन नहीं दिया होगा तो हीमेटिन दिया होगा। जैसे मान लीजिए आप लखनऊ में रहते हैं तो कोई आपसे पूछे कि आप कहाँ पर रहते हैं, तो आप बताएंगे कि मैं उत्तर प्रदेश में रहता हूँ। पर अगर आप उत्तर प्रदेश में ही हैं तो आप कहाँ पर बताएंगे, तो आप कहेंगे मैं लखनऊ में रहता हूँ। ठीक उसी तरह अगर पूछा जाए कि रक्त का रंग किसके कारण लाल होता है, तो होता तो हीमोग्लोबिन के कारण है, परंतु जो हीमोग्लोबिन है ना, ये भी दो चीज़ों से मिलकर बनी है, हीमेटिन और ग्लोबिन। जो हीमेटिन होता है ना, उसी के कारण रक्त का रंग लाल होता है। तो इसीलिए अगर ऑप्शन में हीमोग्लोबिन दिया होगा तो वो सही है, अगर हीमोग्लोबिन नहीं दिया तो हीमेटिन दिया होगा। तो इसके कारण हमारे रक्त का रंग लाल होता है। उसके बाद आगे देखते हैं तो जो कॉकरोच होता है ना, इसका जो Blood होता है ये सफ़ेद रंग का होता है। तो ये सफ़ेद रंग का क्यों होता है? क्योंकि इसके अंदर हीमोग्लोबिन नहीं पाया जाता। जैसे हमारे Blood में हीमोग्लोबिन पाया जाता है, RBC में हीमोग्लोबिन होता है ना, जिसके कारण हमारे रक्त का रंग लाल होता है। परंतु इसमें हीमोग्लोबिन की जगह क्या होता है? हेमोलिम्फ होता है। याद रखिएगा, हेमोलिम्फ के कारण कॉकरोच में सफ़ेद रंग का रक्त होता है। और ऑक्टोपस में कौन से रंग का Blood होता है? तो ऑक्टोपस में नीले रंग का Blood पाया जाता है। तो इसमें नीले रंग का Blood क्यों पाया जाता है? क्योंकि इसमें हेमोसाइनिन होता है। इसमें भी हीमोग्लोबिन नहीं होता, क्या पाया जाता है? हेमोसाइनिन पाया जाता है। ये दोनों प्रश्न एग्जाम में पूछे गए हैं। ये भी पूछा गया है कि इनके रक्त का रंग क्या होता है। जैसे कि कॉकरोच में कौन से रंग का रक्त पाया जाता है? तो सफ़ेद रंग का। और किसके कारण इसके रक्त का रंग सफ़ेद होता है? तो हेमोलिम्फ के कारण। और ऑक्टोपस में कौन से रंग का रक्त पाया जाता है? तो नीले रंग का रक्त पाया जाता है। और किसके कारण इसका रक्त नीले रंग का होता है? तो हेमोसाइनिन के कारण इसका रक्त नीले रंग का होता है। उसके बाद आगे देखते हैं तो रक्त में RBC का नष्ट होना क्या कहलाता है? तो रक्त में RBC का नष्ट होना हीमोलाइसिस कहलाता है। और सोते समय RBC की संख्या पाँच प्रतिशत कम हो जाती है। याद रखिएगा कि सोते समय RBC की संख्या पाँच प्रतिशत कम हो जाती है और ऊंचाई पर जाने पर RBC की संख्या तीस प्रतिशत तक बढ़ जाती है। तो जब हम सोते हैं तो इसकी संख्या पाँच प्रतिशत कम हो जाती है और जैसे हम ऊंचाई पर जाते हैं ना, तो ऊंचाई पर जाने पर इसकी संख्या बढ़ती है, लगभग तीस प्रतिशत तक बढ़ जाती है। तो आगे हम देखते हैं कि RBC की संख्या घटने पर या बढ़ने पर हमारे शरीर में कौन सी बीमारी हो जाती है। तो जब RBC की संख्या हमारे शरीर में घट जाती है ना, तो एनीमिया नामक बीमारी हो जाती है, जिसमें क्या होता है कि लौह अयस्क की हमारे Blood में कमी हो जाती है और खून की कमी हो जाती है, और खून की कमी के कारण हमारा शरीर पीला पड़ने लगता है। तो एनीमिया कब होती है? जब हमारे Blood में RBC की संख्या कम हो जाए। लेकिन RBC की संख्या बढ़ कब जाती है? तो RBC की संख्या बढ़ने को पॉलीसाइथीमिया कहा जाता है। और RBC की संख्या बढ़ती कब कब है? जब हम ऊंचाई पर जाते हैं। मैंने आपको बताया ना कि ऊंचाई पर जाने पर इसकी संख्या तीस प्रतिशत तक बढ़ जाती है। तो ऊंचाई पर जाने पर गर्भधारण के समय इसकी संख्या बढ़ जाती है और इसकी संख्या बढ़ने पर क्या होता है? त्वचा पर धब्बे बन जाते हैं। तो जब RBC की संख्या बढ़ जाती है तब त्वचा पर धब्बे पड़ जाते हैं। उसके बाद आगे हम देखते हैं तो एक बीमारी है थैलेसीमिया, ये भी पूछी जाती है। तो थैलेसीमिया कब होती है? तो थैलेसीमिया क्या है? तो ये बच्चों को माता-पिता से अनुवांशिक तौर पर मिलने वाला रक्त रोग होता है। और इस रोग में क्या होता है? तो इस रोग के होने पर शरीर की हीमोग्लोबिन निर्माण की प्रक्रिया में गड़बड़ी हो जाती है, जिसके कारण रक्तक्षीणता यानी कि खून की कमी के लक्षण प्रकट होते हैं। तो इसकी पहचान तीन माह की आयु के बाद ही हो जाती है। तो जब हम पैदा होते हैं ना, तो पैदा होने के तीन महीने बाद ही पता चल जाता है कि ये हमारे शरीर में बीमारी है या नहीं। तो थैलेसीमिया बीमारी में क्या होता है कि बच्चे के शरीर में रक्त की भारी कमी होने लगती है, जिसके कारण उसे बार-बार बाहरी खून चढ़ाने की आवश्यकता होती है, क्योंकि इसमें क्या होता है, हमारे शरीर में खून बनना बंद हो जाता है। तो खून की कमी के लक्षण प्रकट होते हैं, जिसके कारण बार-बार बाहरी खून चढ़ाना पड़ता है। तो इसे क्या कहते हैं? तो इसे थैलेसीमिया कहते हैं। इस रोग का नाम है थैलेसीमिया। तो RBC के बाद आगे हम पढ़ते हैं WBC यानी कि वाइट Blood cell, श्वेत रक्त कणिकाएं। तो WBC का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो इसे ल्यूकोसाइट कहा जाता है। और इसका निर्माण कहाँ पर होता है? तो इसका निर्माण भी हमारी अस्थि मज्जा में होता है। और इसकी मृत्यु कहाँ होती है? तो इसकी मृत्यु हमारे Blood में ही हो जाती है। जैसे हमने पढ़ा था कि जो RBC है इसकी मृत्यु प्लीहा में होती है, लेकिन जो ल्यूकोसाइट यानी कि WBC है ना, इसकी मृत्यु हमारे Blood में ही हो जाती है। और जो RBC है उसका आकार आपने देखा था गोलाकार होता है, लेकिन जो वाइट Blood cell है ना, इसका आकार निश्चित नहीं होता। याद रखिएगा, इसका आकार निश्चित नहीं है। इसका जीवन काल कितना है? तो इसका जीवन काल दो से चार दिन या तेरह से बीस दिन होता है। तो कई किताबों में आप देखेंगे दो से चार दिन लिखा हुआ है और कई किताबों में तेरह से बीस दिन लिखा हुआ है, पर ज़्यादातर जो इसका जीवन काल है ना, वो दो से चार दिन तक ही होता है। पर अगर एग्ज़ाम में आपसे पूछा जाएगा ना, तो दोनों ऑप्शन नहीं दिए होंगे, या तो दो से चार दिन दिया होगा या तेरह से बीस दिन दिया होगा। तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग आप इसको टिक कर देना। तो इसमें केंद्रक उपस्थित होता है, RBC में केंद्रक उपस्थित नहीं होता, लेकिन WBC में केंद्रक उपस्थित होता है। और इसकी संख्या हमारे Blood में कितनी होती है? तो आठ हज़ार से लेकर दस हज़ार के बीच इसकी संख्या होती है हमारे Blood में। और इसका कार्य क्या है? तो ये हमारे शरीर के प्रतिरक्षी तंत्र यानी कि इम्यून सिस्टम को मजबूत बनाता है और यह रोगों से सुरक्षा प्रदान करता है। तो WBC का बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल है हमारे शरीर में। ये क्या करता है कि हमारे शरीर को बाहरी रोगों के संक्रमण से बचाता है। यह जीवाणुओं को यानी कि बैक्टीरिया को नष्ट कर देता है, इसीलिए इसे शरीर का रक्षक या रक्त का पुलिसमैन कहते हैं। कहीं पर लिखा होता है कि इसे रक्त का पुलिसमैन कहते हैं, कहीं पर लिखा होता है रक्त का गार्ड कहते हैं या रक्त का सैनिक कहते हैं। तो रक्त की सुरक्षा से रिलेटेड कुछ भी लिखा हो, चाहे रक्त का गार्ड लिखा हो, रक्त का पुलिसमैन लिखा हो या रक्त का सैनिक लिखा हो, ये किसे कहते हैं? तो WBC को ही गार्ड सेल कहा जाता है, क्योंकि ये क्या करता है, बाहरी रोगों से हमारे शरीर को बचाता है। तो जो WBC होता है ना, दो प्रकार का होता है, एक होता है कणिका युक्त और दूसरा होता है अकणिका युक्त। कणिका युक्त को कहते हैं ग्रेनुलोसाइट और अकणिका युक्त को कहते हैं अग्रेनुलोसाइट। तो जो WBC है ना, ये कितने प्रकार का होता है? दो प्रकार का, कणिका युक्त और अकणिका युक्त। और कणिका युक्त WBC कितने प्रकार की होती है? तीन प्रकार की होती है। तो देखिए WBC कितने प्रकार की होती है? कणिका युक्त और अकणिका युक्त। आप देखेंगे जैसा ये डायग्राम है, जिन WBC के बाहर छोटी-छोटी कणिकाएं पाई जाती हैं ना, उन्हें कणिका युक्त WBC कहते हैं। पर जिनके बाहर कणिका नहीं पाई जाती उन्हें अकणिका युक्त WBC कहते हैं। तो अकणिका युक्त WBC की संख्या कितनी है? तो दो, Monocytes और Lymphocytes. आप देखेंगे कि Monocytes और Lymphocytes के बाहर कणिका नहीं पाई जा रही, लेकिन जो Neutrophils है, Basophils है, Eosinophils है ना, इसके बाहर आप देखेंगे कणिकाएं पाई जाती हैं। इसीलिए WBC को दो भागों में बांटा गया है, कणिका युक्त WBC और अकणिका युक्त WBC. तो कणिका युक्त WBC को तीन भागों में बांटा गया है, Neutrophils, बेसोफिल्स और Eosinophils. और जो अकणिका युक्त WBC है, इसे दो भागों में बांटा गया है, Monocytes और Lymphocytes. तो इनके बारे में आगे हम डिटेल में पढ़ेंगे, पर पहले थोड़ा ओवरव्यू ले लेते हैं। तो जो Neutrophils WBC है ना, ये सर्वाधिक मात्रा में पाई जाती है। जैसे हमने पीछे पढ़ा था कि हमारे Blood में कितनी WBC पाई जाती है, तो 8000 से लेकर 10000 के बीच में। तो उसमें से जो Neutrophils WBC है ना, ये सर्वाधिक मात्रा में पाई जाती है, यानी कि इसकी संख्या सबसे ज़्यादा होती है। और जो बेसोफिल्स WBC है, इसकी संख्या सबसे कम होती है। और उसी के साथ जो Monocytes WBC है ना, ये सबसे बड़ी, ये सबसे बड़ी WBC होती है, यानी कि इसका साइज बाकी के WBC में से सबसे बड़ा होता है। और जो Lymphocytes WBC है, इसका साइज बाकी की WBC में से सबसे छोटा होता है। तो एक एक करके इनके बारे में पढ़ते हैं। सबसे पहले देखते हैं Neutrophils. तो Neutrophils संख्या में सर्वाधिक होती है। जितनी WBC है ना, उसका पैंसठ प्रतिशत तो Neutrophils ही है, इसीलिए ये संख्या में सर्वाधिक है। और इसका काम क्या है? तो यह बाहर से आने वाले जीवाणुओं यानी कि बैक्टीरिया पर सबसे पहले आक्रमण करती है और शरीर की रक्षा करती है। तो Neutrophils WBC का क्या काम है? ये बाहर से आने वाले बैक्टीरिया पर सबसे पहले आक्रमण करती है और उससे हमारे शरीर को बचाती है। उसके बाद है बेसोफिल्स। तो जो बेसोफिल्स WBC है, ये सबसे कम संख्या में होती है, केवल एक प्रतिशत। इसका काम क्या है? तो हमारे शरीर को एलर्जी से बचाना इसका काम है। जब हमारे शरीर में किसी प्रकार की एलर्जी होती है ना, तो जब हम डॉक्टर के पास जाते हैं तो डॉक्टर जब हमें दवा देता है ना, हम दवा खाते हैं, तो वो दवा क्या करती है, बेसोफिल्स की संख्या को बढ़ाती है। क्योंकि बेसोफिल्स ही क्या करता है, शरीर को एलर्जी से बचाता है। तो दवाई हमारे शरीर में क्या करेगी, बेसोफिल्स की संख्या को बढ़ाएगी, क्योंकि बेसोफिल्स का क्या काम है, ये शरीर को एलर्जी से बचाता है। उसके बाद है Eosinophils. तो पहले हम जो कणिका युक्त WBC है ना, उसके बारे में पढ़ रहे हैं। तो ये तीनों ही कणिका युक्त WBC हैं, Neutrophils, बेसोफिल्स और Eosinophils. तो Eosinophils क्या है? तो Eosinophils परजीवी यानी कि प्रोटोजोआ के संक्रमण से सुरक्षा करती है और त्वचा के संक्रमण के समय इसकी संख्या में वृद्धि हो जाती है। तो ये क्या करती है, प्रोटोजोआ के संक्रमण से हमारी सुरक्षा करती है। तो कणिका युक्त WBC के कितने प्रकार हैं? इसे इंग्लिश में कहते हैं ग्रेन्युलोसाइट्स। तो इसके कितने प्रकार हैं? तीन प्रकार हैं। Neutrophils, Neutrophils का काम क्या है? ये बैक्टीरिया से बचाता है, इसकी संख्या सबसे ज़्यादा है। उसके बाद है बेसोफिल्स, ये क्या करता है, हमारे शरीर को एलर्जी से बचाता है, इसकी संख्या सबसे कम है। उसके बाद है Eosinophils, ये क्या करता है, प्रोटोजोआ के संक्रमण से बचाता है।
उसके बाद आगे हम देखते हैं अकणिकायुक्त यानी कि अग्रैनुलोसाइट WBC. तो अकणिकायुक्त WBC कितने प्रकार की होती है? दो प्रकार की, Monocytes और Lymphocytes. तो जो Monocytes WBC है ना, ये सबसे बड़ी आकार की WBC होती है। तो जितनी भी WBC हमने पढ़ी उसमें से सबसे बड़ी आकार की कौन सी है? Monocytes, और ये घाव भरने में मदद करती है। उसके बाद है Lymphocytes. तो Lymphocytes सबसे छोटी आकार की WBC होती है और यह मेमोरी सेल का निर्माण करती है। तो Monocytes सबसे बड़ी आकार की WBC होती है, ये घाव भरने में मदद करती है। और जो Lymphocytes होती है ये सबसे छोटी आकार की WBC होती है और ये मेमोरी सेल का निर्माण करती है। तो हमने RBC के बारे में पढ़ लिया, WBC के बारे में पढ़ लिया, अब हम PLATELETS के बारे में पढ़ते हैं। तो PLATELETS जिसे रक्त बिंबाणु कहते हैं, इसका वैज्ञानिक नाम क्या है? तो PLATELETS का वैज्ञानिक नाम है थ्रोम्बोसाइट। याद रखिएगा, इसका वैज्ञानिक नाम क्या है? थ्रोम्बोसाइट। और इसका निर्माण हमारे शरीर में कहाँ पर होता है? तो अस्थि मज्जा में ही इसका निर्माण भी होता है और इसकी मृत्यु भी प्लीहा में ही होती है। और इसमें केंद्रक नहीं पाया जाता। तो RBC में भी केंद्रक नहीं पाया जाता और PLATELETS में भी केंद्रक नहीं पाया जाता। इसका जीवन काल कितना होता है? तो तीन से पाँच दिन तक इसका जीवन काल होता है। और इसका कार्य क्या है? तो रक्त का थक्का जमाने में ये मदद करता है। तो PLATELETS क्या करता है? रक्त का थक्का जमाने में मदद करता है। और PLATELETS केवल स्तनधारियों में यानी कि मैमल्स में ही पाया जाता है। सामान्य व्यक्ति की प्लेटलेट कितनी होती है? तो डेढ़ लाख से लेकर साढ़े चार लाख प्रति माइक्रोलीटर प्लेटलेट होती है। तो कितनी होती है इसकी संख्या? डेढ़ लाख से लेकर साढ़े चार लाख के बीच। तो जो डेंगू बुखार होता है ना, डेंगू बुखार में क्या होता है कि PLATELETS की संख्या तेज़ी से कम हो जाती है। तो याद रखिएगा कि प्लेटलेट के कम होने से डेंगू बुखार नहीं होता, डेंगू बुखार के होने से PLATELETS की संख्या कम हो जाती है। उसके बाद आगे हम देखते हैं कि प्लेटलेट से संबंधित कौन सी बीमारी है। तो इस बीमारी का नाम है हीमोफीलिया। तो हीमोफीलिया क्या है? तो हीमोफीलिया अनुवांशिक रोग है जिसमें शरीर के बाहर बहता हुआ रक्त जमता नहीं है। क्योंकि हमने पढ़ा कि PLATELETS का क्या काम है, तो इसका काम है रक्त का थक्का जमाना। परंतु हीमोफीलिया बीमारी में क्या हो रहा है कि जो हमारे शरीर से रक्त बाहर निकल रहा है उसका थक्का नहीं जम रहा। इसके कारण क्या होता है कि चोट या दुर्घटना में यह जानलेवा साबित होता है, क्योंकि रक्त का बहना बंद ही नहीं होता। वैसे आप देखेंगे कि अगर आपके शरीर पर कहीं कट जाए या कहीं चोट लग जाए, जब रक्त बहेगा ना तो दो से तीन मिनट के बाद आप देखेंगे कि रक्त जमना शुरू हो जाएगा। लेकिन जिसे हीमोफीलिया बीमारी होती है ना, उसका रक्त जमता नहीं है, रक्त निकलता ही रहता है। और हीमोफीलिया को रॉयल डिजीज़ के रूप में भी जाना जाता है, इसे शाही बीमारी के रूप में भी जाना जाता है। तो इसे शाही बीमारी क्यों कहते हैं? तो हीमोफीलिया को रॉयल डिजीज़ के रूप में जाना जाता है क्योंकि यह यूरोपियन शाही परिवार का हिस्सा रह चुका है। यह बीमारी सबसे पहले महारानी विक्टोरिया में देखी गई थी। महारानी विक्टोरिया पहले इससे पीड़ित हुई थी और उसके बाद क्या हुआ कि यह बीमारी उनके बेटे और बेटी में म्यूटेट हो गई, क्योंकि हमने पढ़ा कि यह अनुवांशिक बीमारी है, पीढ़ी दर पीढ़ी आगे जाती रहती है। तो इस तरह महारानी विक्टोरिया के पूरे खानदान में यह बीमारी फैलती चली गई, इसीलिए इसे शाही बीमारी कहा जाने लगा। तो आगे अब हम कुछ महत्वपूर्ण तथ्य देख लेते हैं। तो रक्त का वह कौन सा घटक है जो रक्त वाहिकाओं में थक्का बनने से नहीं रोकता? तो जो प्रोटीन है PLASMA में, हमने पढ़े थे ना कि उनके कारण रक्त का थक्का जमता है। तो क्या कारण है कि हमारी जो रक्त वाहिकाएं हैं उनके अंदर भी तो ब्लड फ्लो हो रहा है, वो जम क्यों नहीं रहा? क्योंकि उसमें हेपरिन पाया जाता है। तो हेपरिन के कारण हमारी रक्त वाहिकाओं में थक्का नहीं बनता, लेकिन जैसे ही खून बाहर निकलता है और वायु के संपर्क में आता है तब रक्त का थक्का जमता है। लेकिन जब हमारी रक्त वाहिकाओं में खून बह रहा होता है तो वो नहीं जमता। किसके कारण नहीं जमता? हेपरिन के कारण नहीं जमता। लेकिन जब कहीं पर कट लगता है तो वहाँ पर हेपरिन ख़त्म हो जाता है, उसका कोई काम नहीं रहता, जिसके कारण क्या होता है, रक्त का थक्का जम जाता है। तो हमने RBC, WBC और PLATELETS के बारे में पढ़ा। तो ये पूछा जाता है कि संख्या में सबसे ज़्यादा कौन सी है? तो सबसे ज़्यादा कौन सी है? RBC. हमने पढ़ा था कि 45 से 55 लाख इसकी संख्या है, तो सबसे ज़्यादा संख्या में RBC है। उसके बाद आएगी PLATELETS और सबसे कम संख्या में पाई जाती है WBC. 8 से 10 हज़ार के बीच में ये होती है। तो सबसे कम संख्या है WBC की, उससे ज़्यादा है PLATELETS की और उससे ज़्यादा है RBC की। तो ये तो हो गया संख्या के आधार पर। लेकिन अगर आकार के आधार पर देखा जाए, साइज के बेसिस पर देखा जाए, तो जो सबसे कम मात्रा में है उसका आकार उतना ही बड़ा है। तो WBC हमारे ब्लड में सबसे कम मात्रा में है, लेकिन इसका साइज सबसे बड़ा है। WBC के बाद आएगा PLATELETS और सबसे छोटा आकार है RBC का। RBC की संख्या इन तीनों के मुकाबले में सबसे ज़्यादा है, लेकिन अगर उसका साइज देखा जाए तो इनके मुकाबले में सबसे छोटा है। जिसकी संख्या सबसे ज़्यादा है उसका आकार सबसे छोटा है। तो इनका रेशियो भी पूछा जाता है। तो RBC, WBC और PLATELETS का रेशियो क्या है? तो अगर हमारे ब्लड में एक WBC है ना, तो उसके मुकाबले में 40 PLATELETS हैं और 600 RBC है। तो ये रेशियो आपको पता होनी चाहिए। कभी ये पूछ लिया जाता है कि बताइए WBC और PLATELETS का रेशियो क्या है या RBC WBC का रेशियो क्या है, तो आपको पता होना चाहिए कि RBC, WBC और PLATELETS का रेशियो क्या है, 601 और 40। अगर आपसे पूछा जाए कि RBC और WBC का रेशो क्या है? तो 600 अनुपात एक है। तो अगर इन तीनों का पूछ लिया जाए तब भी आपको याद होना चाहिए, और इन तीनों में से किसी दो का पूछा जाए तब भी आपको पता होना चाहिए। तो आगे अब हम देखते हैं कि आखिर रक्त का थक्का बनता कैसे है। तो रक्त का थक्का होता क्या है? तो जब किसी कटे हुए भाग से रक्त बाहर निकलता है ना, तब ये जेली के रूप में कुछ ही मिनटों में जम जाता है। आप देखते ही हैं कि आपके शरीर पर कहीं पर कट लगता है तो जब खून निकलता है ना, तो दो से तीन मिनट के बाद वो जेली के रूप में जम जाएगा, यानी कि रक्त का थक्का बन जाएगा। तो इसी को ब्लड क्लोटिंग यानी कि रक्त का थक्का कहते हैं। तो आखिर ये रक्त का थक्का बनता कैसे है, इसकी प्रक्रिया क्या है, वो भी मैं आपको समझा देता हूँ। तो रक्त का थक्का बनने के लिए किन किन चीज़ों की ज़रूरत होती है? तो कैल्शियम की, विटामिन के की। विटामिन वाले वीडियो में मैंने आपको बताया था ना कि विटामिन के रक्त का थक्का बनाने का काम करता है। अगर हमारे शरीर में विटामिन के की कमी हो जाएगी तो रक्त का थक्का नहीं बनेगा। तो कैल्शियम की, विटामिन के की और जो हमने PLASMA में प्रोटीन पढ़े थे ना, उनकी ज़रूरत पड़ती है रक्त का थक्का बनाने के लिए, कैल्शियम की, विटामिन के की और प्रोटीन की। तो ये सब मिलकर क्या करते हैं, रक्त का थक्का बनाते हैं। तो स्टेप बाय स्टेप मैं आपको समझाता हूँ कि जब हमारे शरीर में कहीं पर कट लगता है तो कैसे रक्त का थक्का बनता है। तो जब हमारे शरीर के किसी हिस्से में चोट लगती है या कट जाता है तो जब खून निकलता है ना, और खून वायु के संपर्क में आता है, जिस कारण क्या होता है कि जो थ्रोम्बोप्लास्टिन प्रोटीन है ये कैल्शियम से क्रिया करता है। तो सबसे पहले क्या होता है कि थ्रोम्बोप्लास्टिन प्रोटीन कैल्शियम से क्रिया करता है, यानी कि कैल्शियम के साथ रिएक्शन करता है। उसके बाद क्या होता है, रक्त में उपस्थित प्रोथ्रोम्बिन प्रोटीन को ये थ्रोम्बिन में बदल देता है। हमने पढ़ा था ना कि हमारे PLASMA में कौन सा प्रोटीन है, प्रोथ्रोम्बिन। तो क्या होता है कि थ्रोम्बोप्लास्टिन प्रोटीन कैल्शियम के साथ क्रिया करके प्रोथ्रोम्बिन प्रोटीन को थ्रोम्बिन में बदल देता है, यानी कि इन तीनों की एक साथ क्रिया होती है और फाइनल रिजल्ट क्या निकलता है, थ्रोम्बिन। जिसके बाद क्या होता है कि जो ये थ्रोम्बिन है ना, रक्त में पहले से ही उपस्थित फाइब्रिनोजन प्रोटीन से क्रिया करता है और उसके बाद फाइब्रिन का निर्माण करता है। तो फाइब्रिन क्या है, इसकी रचना जाली के समान होती है और इसी जाली में जो रक्त के अणु होते हैं, खास करके RBC, इसी जाली में आकर फंस जाती है, जिस कारण रक्त का बहाव रुक जाता है और रक्त का थक्का जम जाता है। तो फिर से मैं आपको समझा देता हूँ। सबसे पहले क्या होगा कि हमारे शरीर में कहीं पर कट लगेगा तो खून बाहर निकलेगा, वायु के संपर्क में आएगा। उसके बाद क्या होगा कि खून को जमाने का प्रोसेस शुरू हो जाएगा। सबसे पहले थ्रोम्बोप्लास्टिन प्रोटीन कैल्शियम के साथ क्रिया करके प्रोथ्रोम्बिन को थ्रोम्बिन में बदल देगा। उसके बाद थ्रोम्बिन रक्त में उपस्थित फाइब्रिनोजन प्रोटीन के साथ क्रिया करके फिब्रिन या फाइब्रिन बनाएगा। तो फाइब्रिन क्या है, इसकी रचना जाली के समान होती है, जिसके बाद क्या होता है, जो रक्त के अणु होते हैं इसमें आकर फंस जाते हैं और बाहर नहीं निकल पाते, जिस कारण रक्त का बहाव रुक जाता है और रक्त जम जाता है। तो इसी को कहते हैं रक्त का थक्का बनना। तो आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा। तो यहाँ पर हमारा थियरी सेक्शन कंप्लीट होता है। अब हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखते हैं। तो पहला प्रश्न है कि एक वयस्क मनुष्य में औसतन कितना रक्त होता है? तो एक वयस्क मनुष्य में बताइए कितना Blood होता है? दो से तीन लीटर, तीन से चार लीटर, चार से पाँच या पाँच से छः लीटर? तो इसका सही जवाब क्या होगा? पाँच से छः लीटर Blood पाया जाता है एक वयस्क मनुष्य में। उसके बाद अगला प्रश्न है कि सोते वक्त मनुष्य का RBC कितने प्रतिशत कम हो जाता है? तो सोते वक्त मनुष्य का RBC कितने प्रतिशत कम हो जाता है? तो पाँच प्रतिशत। इसका सही जवाब है ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है कि मानव रक्त का पीएच क्या है? हमारे Blood की पीएच वैल्यू क्या है? तो हमारा Blood हल्का सा क्षारीय है। तो इसका सही जवाब है सात दशमलव चार हमारे Blood की पीएच वैल्यू है। इसका सही जवाब है ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है कि मानव रक्त में कोशिकीय अंश का कितना प्रतिशत PLASMA होता है? तो PLASMA कितना प्रतिशत होता है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, पचपन प्रतिशत भाग PLASMA होता है और पैंतालीस प्रतिशत भाग बाकी का रुधिराणु होता है। अगला प्रश्न है कि एक हल्के पीले रंग का गाढ़ा तरल पदार्थ है जो रक्त के आयतन का लगभग पचपन प्रतिशत होता है, उसे क्या कहते हैं? तो उसे PLASMA कहते हैं। इसका सही जवाब है ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है कि लाल रक्त कोशिकाओं के निर्माण के लिए शरीर का कौन सा अंग जिम्मेदार है? तो RBC का निर्माण कहाँ पर होता है? तो हमारी बोन मैरो में, अस्थि मज्जा में होता है। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन ए। अगला प्रश्न है कि लाल रक्त कणिकाओं का औसत जीवन काल लगभग कितने समय का होता है? तो RBC का जीवन काल बताइए कितने समय का होता है? तो लगभग सौ से लेकर एक सौ बीस दिन तक इसका जीवन काल होता है। तो इसका सही जवाब क्या होगा? Option B. अगला प्रश्न है कि बहुत अधिक ऊंचाई पर मनुष्य की लाल रक्त कणिकाएं क्या होती हैं? उनका आकार बढ़ जाता है, आकार छोटा हो जाता है, संख्या बढ़ जाती है या संख्या घट जाती है। तो जैसे जैसे हम ऊंचाई पर जाते हैं हमारी RBC की संख्या बढ़ जाती है। तो इसका सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन सी, लाल रक्त कणिकाओं की संख्या बढ़ जाती है। अगला प्रश्न है कि श्वेत रक्त कणिकाओं का मुख्य कार्य क्या है? तो WBC का मुख्य कार्य क्या है? तो इसका मुख्य कार्य है हमारे शरीर को बाहरी संक्रमण से बचाना। ऑप्शन बी इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न है कि सबसे बड़ा श्वेत रुधिराणु कौन सा है? श्वेत रुधिराणु यानी कि सबसे बड़ा वाइट Blood cell कौन सा है? तो सबसे बड़ा वाइट Blood cell है मोनोसाइट। इसका सही जवाब है ऑप्शन बी।
अगला प्रश्न है कि रक्त जमने में किस तत्व की मुख्य भूमिका होती है? तो हमने पढ़ा था, तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग देखा जाए तो कैल्शियम, ऑप्शन बी इसका सही जवाब है। हमने पढ़ा था ना कैल्शियम की ज़रूरत पड़ती है रक्त का थक्का जमाने के लिए, तो इसका सही जवाब क्या होगा? Option B calcium. तो आज का आखिरी प्रश्न है कि किसके मौजूदगी के कारण शरीर के भीतर रक्त जमता नहीं है? तो किसकी मौजूदगी के कारण हमारे शरीर के भीतर रक्त नहीं जमता? तो इसका सही जवाब है हेपरिन, ऑप्शन डी इसका सही जवाब है। तो आज की video यहीं पर ख़त्म होती है। कैसी लगी ये video कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। धन्यवाद।